हलो दोस्तों वेलकम टू पाई स्टेडी सरकल दोस्तों आज किस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि TMA के मार्क्स कैसे चेक करें आज किस वीडियो में हम बताएंगे वुकुल सिंपल से तरीके से आपको के फटा फट आप कैसे अपने TMA के मार्क्स चेक कर सकते हो दोस्तों को दोस्तों बात प्रमोट किया जाती हैं तो आपको ट्यम में के बेस पर ही आपने जमा नहीं किया है तो फटा अपने ट्यम में बना जरी स्पीड पोस्ट कर दें पर एक बार वहां जाके मिलें जो भी वहां के तो इसके टाइम निकल चुका है आपका मतलब टीम में जमा करने का लेकिन फिर विए अगर आप उनसे रिक्वेस्ट करोगे मान जाएंगे तो जमा कर लेंगे ठीक है तो आप फटावट पहले अपने टीम में जिन बच्चों ने जमा नहीं किया हो वो फटावट अपने टीम में जमा करें और जिन बच्चों ने जमा कर दी हैं तो अपने मार्क्स चेक कर लें ऐसा ना हो यनिके TMA उतने ही जरूरी है याँ पर पास होने के लिए जैसे के exam फीस बरना है तो आपको जो है जैसे exam देना जरूरी होता है वैसे TMA देना जरूरी है क्योंकि अब बात पर्मोशन क्या गी है अगर आपको प्रमोट किया गया तो आपको TMA के Base पर ही प्रमोट किया जाएगा तो आईए हम चेक कर लेते हैं किस तरह से आपको मतलब अपने TMA के Marks चेक कर सकते हो तो दोस्त अगर आप चैनल पर नए है तो मैं आप से फिर बार बार यही बोल ला हूँ कि आप जो है चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर ले तो अगर आ आइकन भी प्रेस कर देना यह साथ में बैल आइकन भी प्रेस कर देना क्योंकि इस से आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन जरूर मिल जाएगा तो जितने भी नए इस्टूडेंट्स हैं फटाफट इस चैनल को सबस्क्राइब कर लो पाई इस्टेडी सरकल को यहां पर आपको मतलब जो भी इनएस की इनफोरमेशन आएगी जज जैसे परमोशन के बारे में जो भी बात होगी आपको बिल्कुल 100% सही तरीके से सिंपल से तरीके से बिल्कुल आपको समझाई जाएगी तो आईए बात कर लेते हैं अब हम किसके बारे में TMA के मार्क्स कैसे चैक आप गूगल पर यह लिखेंगे चैक एन यूएस एडमिशन स्टेटस तो जैसी आप करोगे तो उसके बाद या अगली आपकी विंडो इस तरह से खुल के आ जाएगी जो पहला लिंक होगा चैक एडमिशन स्टेटस आप इस पर किलिक करोगे तो इस तरह का आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी तो इस विंडो में यहाँ पर आप देखोगे तो इमेल है रेफ्रेंस नंबर है इन्रोल्मेंट नंबर किसी आपको अगर एक भी चीज पता है यह बिल्कुल मैं आपको बिल्कुल आसान तरीका बता रहा हूं चैक करने का वैस्त तो आप डै जैसे मैं डालूँगा उसके बाद सम्मिट कर देंगे तो यहाँ पर यह पोर्टल खुल के आजाएगा एक जिस जो भी बच्चे का नाम है जैसे यहां पर यह हम बात कर रहे हैं संदीप कुमार की तो इस तरह से खुल के आजाएगा यहां से आप जैसे नीचे जाओगे बेसिक डिटेल चेक कर लें आपकी बेसिक डिटेल है उसके बाद आपके जो है मतलब जो भी आपकी पासिंग मतलब जिस बेस पर आपने अडिमिशन लिया वो सारी चीज़े आ जाएगी और दोस्तों सी के बाद नीचे आएगा आएगा आपका टीम में का देखो जैसे यह नचे आएगा आपको दिखाया रहा है यहांपर आपके सब्जेक्ट हैं सारे के सारे और यहाँ पर आपने जो जिनके लिए अपलाई किया है वो सारे के सारे यहांपर नमबर आ चुके हैं तो हिंदी में जैसे 19 मार्ज है इंग्लीष में 18 मैं मैं इसमेफिडिक्स में 15 हैं इसलिए कम दिया है क्योंकि फिजिक्स कमिष्टी में आपका TMA होता ही 16 number का है फिजिक्स के लिए के मिश्टी पायोर के लिए अपने 16 नंबर तो लिए एक दो नंबर तो कट जाता है लेकिन इस बच्चे के बहुत अछे marks आए हैं तो इसके अंदर जो है आप इस तरह से अपने TMA के marks चेक कर सकते हो और क्योंकि आपको जो है इसी TMA के base पर आपको पास किया जाएगा जैसे अगर promotion की बात आएगी तो आपको इनी TMA के base पर पास किया जाएगा और इसी के साफ साफ की percentage भी बनेगी तो दोस्तों मैं फिर आप से ही कहता हूं कि अगर आप चैनल पर नए है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ना क्योंकि यहां पर आपको बहुत जादे बता देते हैं उसको तो दोस्तों यह था आपका टीम में चैक करने का प्रोसेश को सिंपल समय ने आपको बताया है वैसे इसका लिंक बनीचे दिस्क्रिप्शन में दे दूँगा वहां से आप डारेक्ट भी मतलब उस लिंक पर क्लिक करके अपने जो है टीम में चैक कर सकते हो बस आपको कि वह रोल नंबर की जरूरत पड़ेगी या फिर इसके लावा दूसरा एक और प्रोसेश आपने आपके टीम में चैक करने का देश्बूर्ड पर लोगिन करके वहां पर टीम में स्टेटस का उप्शन आता है तो टीम में स्टेटस से भी आप अपने टीम में चैक कर सकते हो बाकि वह काफी मतलब थोड़ा सा लंबा प्रोसेश लेकिन यह बहुत चोटा सब प्रोसेश बस रोल लंबर डालो तुरंत आपके सब कुछ खुल के आजाएगा इसके लावा नीचे जो है इसमें आपको आपके जो भी सेंटर वगरा वो सारी चीज़े दिखाई जाएगे और साथ में यहां पर आपको यह भी दिखाई जाएगा आपने एक्जाम फीस जो जमा की है उसके बारे में बताया जाएग अगर किसी बच्चे ने TMA के मार्क्स नहीं चड़े है या अपडेट नहीं हुए तो परमोट नहीं होगा वो पास नहीं होगा क्योंकि पास भी किया जाएगा तो तो दोस्तों आप जो है फटा फट इस वीडियो को जो है लाइक और शेयर जरूर कर देना और अपने दोस् मतलब जो भी आनास वाले मिलने जुलने वाले जार दोस्त है उनके साथ शेयर कर देना और जो भी नए बच्चे अब मैं देख रहे हैं अगर अगर उन्होंने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबसे पहले वो चैनल को सबस्क्राइब कर दो क्योंकि ये चैनल आपके लिए बहुत ज़्यादा है, हैल्फुल होने वाला है, क्योंकि हम केवल इन्फोर्मेशन ही नहीं, आपको पढ़ाते भी हैं, रोजना दो-तिन वीडियो आपको पढ़ाने के लिए भी आती हैं, और आपके काफी सारे सब्जेक्स की प्लेलिस्ट भी चल रही है, ठीक है दोस्तों तो बस यहीं पर मैं आपसे विजा लेना चाहता हूं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्टेडी इन पाई स्टेडी थैंगे